हेलो ट्रेडर्स, स्टॉक्स ट्रेड करने के लिए जब हम जाते हैं तो सबसे कॉमन जो प्रॉब्लम आती है, इससे पहले स्टॉक्स तो सिलेक्ट हो जाते हैं बट डेली टाइम फ्रेम पर लेवल्स निकालना, लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के ये आइडेंटिफाई करना कि वहाँ पर क्या एंट्रीज के पैटर्न्स फॉर्म हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। आज के इस वीडियो में सिंपल वे में, क्योंकि डेली टाइम फ्रेम पर लेवल्स निकालने के लिए ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस हम अपलोड कर चुके हैं, बना चुके हैं, तो उसके ऊपर डिस्कशन नहीं भी करेंगे। कुछ मेथड्स डेली टाइम फ्रेम की मार्किंग के जिसको कि हम क्लास में ही डिस्कस करते हैं, तो वो ना तो आपको यूट्यूब की किसी प्लेलिस्ट में मिलेंगे और ना ही हम कहीं पर उसका जिक्र करेंगे। लोअर टाइम फ्रेम पर हम एंट्री लेने के लिए काफ़ी सारे पैटर्न्स हैं जिसका यूज़ करते हैं, उनमें से एक ये पैटर्न जो आज के दिन हम आपको दिखाएंगे और इसके ऊपर कम से कम तीन से चार स्टॉक्स के ऊपर हम प्रैक्टिस करेंगे कि कब किस जगह पर हमें अपनी एंट्री एग्जीक्यूट करनी है। इसके बेसिस पर आप मंडे से स्टार्ट हो जाना। मंडे को ऑफ है, सेकंड ऑफ अक्टूबर की वजह से मंडे हमारा ऑफ है, यानी कि ट्यूसडे से हम लोग इसकी प्रैक्टिस करेंगे और इसकी जम करके इतनी प्रैक्टिस कर लेना कि आगे चल करके फ़िलहाल इस फॉर्मेशन के ऊपर आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि आप चाहे तो स्टॉक्स ट्रेड करो, इस फॉर्मेशन को आप डेरिवेटिव्स में लगा दो, किसी भी स्क्रिप्ट में लगाओ ना, सभी स्क्रिप्ट्स के अंदर ये आपको एक सेटिस्फाई परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई पड़ेगी। इन फॉर्मेशंस के कुछ रूल्स होते हैं। देखिए, सबसे पहला तो अपने पास डेली टाइम फ्रेम के कुछ लेवल्स होने चाहिए कि हमें चार्ट पर आपको काफ़ी सारे प्राइजेस मिलेंगे। जस्ट इमेजिन ये आपका हंड्रेड रुपीज़ है, तो इतने सारे पॉइंट हो गए, इतने सारे लेवल्स हो गए। अभी हमें इनमें से कौन सा लेवल उठाना है ट्रेड करने के लिए, क्योंकि पर्टिकुलर डेट में कोई एक लेवल ही हमारा फिट बैठता है ट्रेड एग्जीक्यूशन के लिए। हम कहीं पर भी अपने स्टॉक को ट्रेड नहीं कर देंगे, या जैसे ही स्टॉक हमारे लेवल पर आ जाएगा तब भी ये ट्रेड नहीं हो जाएगा। हमें पर्टिकुलर अपने कन्फर्मेशंस लेने होते हैं एग्जीक्यूशंस के लिए, तभी हम अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। ज़रूरी है मेरे लिए कि डेली टाइम फ्रेम पर एक सही लेवल आ जाए, एक सही पॉइंट ऑफ एक्शन आए, जहां से हम इसमें बाइंग करनी है तो बाइंग करें या सेलिंग करनी है तो सेलिंग करें। ये चीज़ आपको निकालनी है कि आप डेली टाइम फ्रेम पर लेवल्स किस तरह से देखोगे, कैसे डेली टाइम फ्रेम के लेवल्स ड्रॉ करने के बाद में उसकी कंफर्मेशंस लोगे, क्योंकि कंफर्मेशंस भी लेनी है। हम लेवल्स ही ड्रॉ कर देंगे उतना ही काफ़ी नहीं है, उन लेवल्स के पास में कंफर्मेशंस लेनी पड़ेंगी, लाइक रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस की कंफर्मेशंस, सपोर्ट पर सपोर्ट्स की कंफर्मेशंस, डेली टाइम फ्रेम पर डेली टाइम फ्रेम की कंफर्मेशंस। एक बार लेवल्स निकाल लिए, कंफर्मेशंस लेंगे एंड देन फिर हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। अब हम इतना मान के चलते हैं कि आपको डेली टाइम फ्रेम के लेवल्स निकालने आते हैं। हमारा आज का जो काम है, हम लोअर टाइम फ्रेम पर एक फॉर्मेशन देख रहे हैं जो कि एंट्री के लिए मेरे बहुत काम आने वाली है। एक फॉर्मेशन ही है। ये वाला जो entrypattern है इसके चार रूल होंगे, जिसमें से first candle green, second candle green, third candle red बनेगी। फोर्थ रूल थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, third candle's high should be greater than second candle. जो हमारी सेकंड कैंडल बनेगी, थर्ड कैंडल उसके हाई पर होनी चाहिए। हाई इन द सेंस कि जो हाई रहेगा थर्ड कैंडल का वो सेकंड कैंडल के हाई से अबव होना चाहिए। देखिए इसको अगर हम ड्रॉ करेंगे, ड्रॉ करने के बाद में कुछ इस तरह की फॉर्मेशन मेरे पास निकल के आएगी। First candle green, green, second candle green, green, third candle red, यहाँ पर ये एक पॉजिटिव कैंडल है, एंड थर्ड कैंडल्स हाई, या यहाँ पर देखिए ये अपोजिट हो गया।
थर्ड कैंडल्स लो है, यहाँ पर एज अ लो कंसिडर करिए कि इसको लिखने में थोड़ी सी मिस्टेक है। थर्ड कैंडल्स लो, जो थर्ड कैंडल है इसका low should be greater than आपका सेकंड कैंडल, जो सेकंड कैंडल है उससे बड़ा इसका लो होना चाहिए। तो ये अपनी एक फॉर्मेशन निकल के आएगी। बहुत सिंपल सी चीज़ है। दो कैंडल्स ग्रीन, अब ये ग्रीन कैंडल बन रही है तो ज़रूरी नहीं है कि एक के ऊपर एक इसके हाइज हो। वॉल्यूम्स के भी इन फॉर्मेशन में कुछ इंपॉर्टेंस होते हैं। वॉल्यूम्स को हम लोग किसी और वीडियो में इंक्लूड करेंगे, अभी सिर्फ हम लोग प्राइस को ही देखेंगे। यहाँ पर देखिए ये ग्रीन कैंडल बन गई, इसके बाद में जो रेड कैंडल बनी उसका जस्ट सेकंड कैंडल से लो इसका ज़्यादा होना चाहिए। ये मेरे पास एक फॉर्मेशन निकल के आ गई। अब इसका जस्ट आप अपोजिट कर दो, ये जितने भी रूल्स हमने लिखे ना इसका जस्ट अपोजिट करो, आपके पास सपोर्ट्स आएंगे। यहाँ पर देखिए क्या है, फर्स्ट कैंडल मेरी रेड, सेकंड कैंडल मेरी रेड, थर्ड कैंडल का हाई सेंट्रल वाली कैंडल से मेरा ज़्यादा है, यानी कि जो सेकंड वाली कैंडल उससे बड़ा इसका हाई है थर्ड वाली कैंडल का। यहाँ पर मिल गया हमें सपोर्ट। करना क्या है, करना क्या है, शुरुआत की दोनों कैंडल्स अगर मेरी ग्रीन है तो हम लोग यहाँ से शॉर्ट सेलिंग करते हैं। शुरुआत की दोनों कैंडल्स अगर मेरी रेड हैं तो यहाँ से हम लोग बाइंग करेंगे। एक बार फिर से समझिए, शुरुआत की अगर दोनों कैंडल्स मेरी ग्रीन हैं तो हम लोग शॉर्ट सेलिंग करेंगे, शुरुआत की दोनों कैंडल्स अगर मेरी रेड हैं तो हम लोग यहाँ से बाइंग करेंगे। इतना ही सिंपल ये है। अभी इसको और थोड़ा सा समझते हैं। देखिए एक पैटर्न इसका ये आता है कि हमारे पास सपोर्ट तो हो गया, अब हम लोग यहाँ से बाय भी कर लेंगे, लेकिन जब ट्रैप करती है मार्केट तो किस तरह से ट्रैप करती है, इसका एक एडवांस लेवल होता है। एडवांस इन द सेंस कि एक तो यहाँ पर चलिए हम लोगों ने एंट्री कंफर्म कर ली, यहाँ पर हम एंट्री ले सकते हैं, लेकिन मार्केट कंडीशंस के अकॉर्डिंग प्राइस आपका नीचे अपसाइड हो सकता है हाई ब्रेक ना करे और ये इसका लो ब्रेक कर दे। इस कंडीशन में क्या किया जाना, यहाँ से जब प्राइस आपका ट्रैप करेगा तो कुछ फॉर्मेशंस हम लोग देखते हैं। इन फॉर्मेशंस के अकॉर्डिंग होता यह है कि हमें फॉर्मेशन बन जाने के बाद में एक रिजेक्शन कैंडल देखनी होती है, एंड इन रिजेक्शन कैंडल्स के अकॉर्डिंग फिर हम लोग अपनी एंट्रीज को क्लियर करते हैं, कंफर्म करते हैं। सो, आज का जो टॉपिक है, आज का जो फोकस है, हम इन कैंडल्स पर ही रखेंगे। ये बाद में ट्रैप में आ जाती है कि ट्रैपिंग के अकॉर्डिंग मेरे जो स्टॉप लॉसेस हैं और जो एंट्रीज हैं वो चेंज होती हैं, लेकिन ये सिनेरियोज हम लोग वॉल्यूम एंड ट्रैपिंग दोनों को मिला करके ही यूज़ करते हैं, इंडिविजुअली इनका यूज़ नहीं। अभी हम लोग क्या करेंगे, चार्ट्स पर चलेंगे एंड चार्ट्स पर डेली टाइम फ्रेम की मार्किंग को देखेंगे एंड लोअर टाइम फ्रेम पर जिनमें भी अपने ये एंट्रीज के कंफर्मेशंस मिलेंगे उन चार्ट्स के ऊपर थोड़ी सी हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। ये तो एप्पल का है, एप्पल यहाँ पर सबसे पहला स्टॉक हम लोग लेते हैं टीसीएस। टीसीएस में ये अपना डेली टाइम फ्रेम का एरिया। देखिए यहाँ पर पहला काम क्या होगा, जो भी हम लोगों ने चार्ट पर लिखा था व्हाइट बोर्ड पर, कि पॉइंट ऑफ एक्शंस निकालने हैं। तो यहाँ पर कौन से पॉइंट ऑफ एक्शंस मेरे निकल के आएंगे, जैसे कि एक इंपॉर्टेंट कैंडल जो हमें समझ में आ रही है इस वक्त, ये ग्रीन कैंडल है। इस ग्रीन वाली कैंडल का जो बिल्कुल लो पॉइंट है ये हमारा एक परफेक्ट सपोर्ट है। हमें क्या करना होगा ना कि लोअर टाइम फ्रेम पर जाकर के हमें जब भी ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, लाइक हम लास्ट ट्रेडिंग सेशन को ही लेकर के चलेंगे, यहाँ पर एक प्रॉपर सपोर्ट चाहिए हमें। प्राइस देखिए नीचे की तरफ गया लेकिन वापस से ऊपर की तरफ ये क्लोज हो गया। यहाँ पर भी देखिए लोस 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 डाउन साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, हाइस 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 ये भी डाउन साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। यहाँ पर क्या हुआ है, प्राइस ने last to last trading session जो था, ये ग्रीन वाली रेड वाली कैंडल से प्राइस का जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन था, यहाँ पर इसने हाई ब्रेक करने की कोशिश की, बट प्राइस वापस से अपने प्रीवियस कैंडल की रेंज के अंदर ही क्लोज हो गया और इसके बाद में बनी कैंडल्स ने लो को ब्रेक कर दिया। समझ पा रहे हैं ना, ये कॉन्टिन्यूसली यहाँ पर देखिए लोज डाउन साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं और ये हमारे पास बन जा रहा है एक रेजिस्टेंस पॉइंट। यहाँ पर कोई भी समझ सकता है कि करना क्या है, जहाँ पर हाइस प्रोटेक्ट हो रहे हैं, लोज ब्रेक हो रहे हैं। एक कैंडल ऐसी है जिसने कि अपने लास्ट सेशन को अप साइड की तरफ ब्रेक करने की कोशिश की थी, बट यहाँ से वॉल्यूम कम हुई और प्राइस आपका डायरेक्ट रेंज के अंदर ही आकर के क्लोज हो गया। एक दिन प्राइस हमारे लेवल के नीचे क्लोज हुआ तो इसे अगले दिन अप साइड की तरफ निकल जाना था, लेकिन एक हेल्दी कैंडल बनती है हाई वॉल्यूम के साथ में और प्राइस ने ये वाली कैंडल और इसका, इन दोनों का ही लो ब्रेक कर दिया डाउन साइड की तरफ। मतलब कि प्राइस का जो मूव है वो टोटली जो अभी हमें दिख रहा है वो डाउन साइड की तरफ ही दिख रहा है। अब टीसीएस में हमें करना क्या है कि मेरे डेली टाइम फ्रेम के तो लेवल्स बने हुए ही हैं, अब हम लोअर टाइम फ्रेम पर चले आएंगे। लोअर टाइम फ्रेम पर हमें जस्ट अपनी वो फॉर्मेशन देखने की देखिए, जैसे एक तो इस जगह पर और दूसरी जो हम देख रहे हैं बिल्कुल हाई लाइन के पास में जो बनी थी वो ये वाली फॉर्मेशन, ये लोअर टाइम फ्रेम की फॉर्मेशन है। अभी हमने क्या देखा कि शुरुआत की दो कैंडल हमारी बननी चाहिए ग्रीन और इसके बाद की कैंडल होनी चाहिए रेड। इस रेड कैंडल ने हमारी जो सेंट्रल वाली कैंडल है यानी कि जो सेकंड कैंडल है उसका लो ब्रेक किया हुआ हो, ऐसी अपनी कंडीशन होती है। यहाँ पर देखिए क्या है, ब्रेक है। क्लोज करें ना करें मतलब नहीं है, बस थर्ड वाली कैंडल का जो लो है प्रीवियस कैंडल के लो से नीचे की तरफ होना चाहिए। जब भी हमको इस तरह की फॉर्मेशन दिखती है हम क्या करते हैं ना, इस जगह से टॉप से बिल्कुल शॉर्ट सेलिंग करते हैं। स्टॉप लॉस जो हम लोग लगाते हैं यहाँ पर इस ग्रीन वाली कैंडल को, इस ब्लैक वाली कैंडल को मार्क कर लेंगे, ठीक है। इस कैंडल के जस्ट लो पर हम अपनी एंट्रीज लेते हैं। एंड यहाँ पर देखिए कोई भी स्टॉप लॉस अभी तक नहीं बन रहा है। स्टॉप लॉस के लिए हमें ये वाली कैंडल है, यहाँ पर देखिए ये जो कैंडल आप देख रहे हो ना, जस्ट इसके हाई पर हमारा स्टॉप लॉस लगा हुआ है। यहाँ पर बहुत सारे ऑर्डर्स हमें जो देखने से लग रहे हैं, बहुत सारे ऑर्डर्स आपकी पेंडिंग है। प्राइस अगर यहाँ से ऊपर की तरफ गया, ये स्विंग एरिया है टीसीएस का, इसको मार्क करके रख लीजिए। जिस दिन प्राइस आपको हाई की तरफ दिखा ना, यहाँ से आप बाई कर लेना, बहुत अच्छा मोमेंटम आपको टीसीएस में अप साइड की तरफ मिल जाएगा, क्योंकि ये इसका स्टॉप लॉस का पॉइंट है। अभी हम लोग स्टॉप लॉस के ऊपर नहीं, सिर्फ अपने एंट्रीज की फॉर्मेशंस के ऊपर डिस्कशन कर रहे हैं, तो सिर्फ वहीं पर अभी रहेंगे। यहाँ देखिए स्टॉप लॉस, जैसे ये अपना स्टॉप लॉस हो गया, अब ये ग्रीन वाली कैंडल है, यहाँ पर देखिए इस जगह पर भी अपनी फॉर्मेशंस बन रही हैं एंड यहाँ पर भी फॉर्मेशंस बन रही हैं। आप चाहो तो इस जगह पर भी एंट्री ले सकते हो और चाहो तो ये वाला एरिया, क्योंकि इसने जो डेली टाइम फ्रेम पर हमने मार्किंग की थी उसकी अप साइड की मार्किंग से बिल्कुल टच होते हुए हमारी ये वाली फॉर्मेशन बन रही है। लोअर टाइम फ्रेम पर ये फॉर्मेशंस, डाउन साइड की तरफ क्लोजिंग एंड यहाँ पर पूरी तरह से एंट्रीज के कंफर्मेशन हैं। स्विंग्स के ऊपर हम लोग अपने स्टॉप लॉसेस लगा करके डाउन साइड की तरफ one is to three, one is to four के लिए वेट करते हैं। मिनिमम शुरुआती स्टेज में अगर आप हो तो वन इस टू टू के लिए जाओगे, उसको आगे की तरफ हम लोग फिर होल्ड नहीं करते हैं, सारी क्वांटिटीज़ को बुक करके चुपचाप बाहर निकल जाते हैं। तो आई होप कि समझ में आया होगा। देखिए दूसरा स्टॉक लेते हैं हम लोग, जैसे टीसीएस पे ही और आगे की तरफ जाएंगे तो ये तो टेस्ला हो गया, या फिर आईटी सेक्टर का ही विप्रो ले लेते हैं हम लोग। मार्किंग सारी रिमूव हमने कर दी है। अभी हम लोग चलेंगे सीधे डेली टाइम फ्रेम पर। डेली टाइम फ्रेम पर मेरे पास जो एरिया आ रहा है वो कुछ ये वाले पॉइंट्स हैं, ये कुछ स्विंग्स हैं मेरे, एक तो ये और दूसरी जो स्विंग्स हैं मेरे वो ये वाला पॉइंट। विप्रो के अंदर यही अपने दो लेवल्स। अब हमें काम कहाँ से करना होगा, या तो बिल्कुल इस वाले सपोर्ट से करें या प्राइस अगर नीचे तो ये मेरा बन जाता है रेजिस्टेंस। तो ये दो एरियाज हैं, यानी कि ये दो पॉइंट ऑफ एक्शंस हैं। इसमें हमें करना क्या है, आप सीधे लोअर टाइम फ्रेम पर आ जाओ। फॉर्मेशंस हमें देखनी है जस्ट अपने लोअर, अ, बॉटम से, बिल्कुल यहाँ पर देखिए अगर ये जगह सही है तो वो फॉर्मेशन आपको दिख ही जाएंगी। यहाँ देखिए जैसे हुआ है, ये दो, दो ये रेड कैंडल बन गई अपनी और एक ये सेकंड वाली कैंडल। देखिए एक ये ग्रीन कैंडल और यहाँ पर दो रेड कैंडल्स। हमारा क्या काम है, जैसे ही सेंटर वाली कैंडल के ऊपर प्राइस एक मूवमेंट दिखाएगा ना, क्योंकि एंट्री का पॉइंट यही होता है, 935 की कैंडल है ना, जस्ट इसके ऊपर में हम लोग एंट्री लेते हैं कंफर्मेशंस के साथ में। ये बन जाता है अपना एंट्री का फॉर्मेशन। एंड स्टॉप लॉसेस जो लगेंगे इस केस में बिल्कुल स्विंग पर ही स्टॉप लॉस जा रहा है, क्योंकि प्रीवियस में काफ़ी दूर तक कोई एरिया आपको नहीं मिलेगा, काफ़ी दूर पे नहीं मिलेगा, तो डे लो ही इसका स्टॉप लॉस बनेगा। यहाँ पर इस तरह की फॉर्मेशन का सबसे बड़ा जो बेनिफिट हमें मिलता है कि हमें आर आर बड़ा मिल जाता है, जिसमें हम लोग ज़्यादा क्वांटिटीज़ लगा सकते हैं। ज़्यादा क्वांटिटीज़ तो ज़्यादा प्रॉफिट भी अपने पास बड़ा आता है। अगर स्टॉप लॉस हम लोग बड़े कर देते हैं तो फिर क्वांटिटीज़ कम हो जाती हैं, क्वांटिटीज़ कम होने की वजह से फिर जो प्रॉफिट्स हैं वो भी कम हो जाते हैं। इन फॉर्मेशन से सिर्फ लोअर टाइम फ्रेम की नहीं, डेली टाइम फ्रेम के और लोअर टाइम फ्रेम, इन दोनों ही तरह की फॉर्मेशंस को जब हम लोग मर्ज करते हैं ना, तो ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए एक प्रॉपर प्लेस हमें मिलता है जहां से एग्जीक्यूशन किया जा सकता है। सेम जगह से हम लोगों को ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। आप देखते हो कि जितने भी ट्रेड्स वगैरह हम एग्जीक्यूट करके दिखाते हैं आप लोगों को, अक्सर उसमें होता यह है कि लो पॉइंट होते हैं जहां से हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं अपना। और एग्जिट्स के बाद तो एनसीसी जैसा ट्रेड है, एनसीसी में हम लोगों ने कितना करीब, अ, सोलह सत्रह हज़ार रुपये का प्रॉफिट लास्ट ट्रेड में निकाला था, वो तो प-, प्रॉपर वीडियो बना करके भी हमने अपलोड किया था। तो उसमें एग्जिट कर देने के बाद वो स्टॉक दो या तीन परसेंट और चला है। कई बार ऐसा होता है कि जब हम एग्जिट कर देते हैं तो स्टॉक उसी जगह से या तो नीचे की तरफ आ जाएगा या साइड में हो जाएगा। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि हमने एग्जिट की बट प्राइस अभी और भी अपसाइड की तरफ जा रहा है, वो मोमेंटम दिखाता ही रहेगा। तो एक साइकोलॉजिकल लेवल पर यह भी आता है कि हम शायद पहले निकल गए, नहीं हम पहले नहीं निकले, हम अपना प्रॉपर टारगेट लेकर के निकले। अभी मार्केट को जहाँ जाना है वो जाए। सेम चीज़ आप इसमें भी करोगे, आपको लेना क्या है, सिर्फ वन इस टू टू के टारगेट्स लेना शुरुआत में, वन इस टू टू ही लेना जब तक इस सिस्टम के ऊपर प्रॉपर आपको प्रैक्टिस ना हो जाए। हो सकता है one is to two low price आपका और ऊपर जा रहा है, क्योंकि वो जाएगा डेफिनेटली वन इस टू थ्री और फोर वो देगा देगा आपको, लेकिन उसके पीछे भागना मत। वन इस टू टू लेकर के चुपचाप टारगेट्स को क्लोज कर देना, ट्रेड्स क्लोज हो जाएंगे आपके। लेकिन डेली टाइम फ्रेम की मार्किंग होनी चाहिए और लोअर टाइम फ्रेम पर कुछ इस तरह की फॉर्मेशन आप फाइंड करो, ट्रेड एग्जीक्यूट करो, आपको फिर ट्रेड करने में मजा आएगा। जैसे एक थर्ड स्टॉक ले लेते हैं हम लोग जील अपना, जी एंटरटेनमेंट में भी मार्किंग्स हम लोग करते हैं रिमूव, सारी मार्किंग्स डेली टाइम फ्रेम पर आएंगे। यहाँ पर भी एरिया जो हम निकालेंगे अपना, यहाँ देखिए इस पूरे जोन में यहाँ तक कहीं भी नहीं है, ये भी नहीं, ये देखिए ट्वेंटी सेवेंथ सितंबर का लो, ज़्यादा दूर ना जाते हुए सिर्फ हम लोग ट्वेंटी सेवन सितंबर का लो मार्क करें, थोड़ा सा बफर दे देंगे, या बफर नहीं भी देना तो आप दे भी सकते हो, नहीं भी दे सकते हो। अक्सर हम दो लाइंस मार्क कर देते हैं, दो लाइंस इन द सेंस कि बफर हम दे देते हैं। तो जैसे कि ये पॉइंट हमारा बना, अब हमें क्या करना है ना, अगर जील लोअर टाइम फ्रेम पर हमको सेम फॉर्मेशंस के साथ में एंट्री देगा तो, तो हम करेंगे। देखिए यहाँ पर कैसे पहचानेंगे, ये लीजिए यहाँ पर दो फॉर्मेशंस बन रही हैं, ये लीजिए यहाँ पर तो बिल्कुल दो फॉर्मेशंस आसपास में ही बन रही हैं। जैसे ये रेड कैंडल्स, इसको समझिए, ये है हमारे पास रेड कैंडल्स और ये ग्रीन कैंडल अप साइड की तरफ, ये ग्रीन कैंडल, ये ग्रीन कैंडल और यहाँ पर देखो। और ये जितनी भी फॉर्मेशन है ये यहीं पर क्यों बन रही है, डेली टाइम फ्रेम के लेवल्स के पास में ही क्यों बन रही है, क्योंकि यही जगह है जहाँ से हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। बाकी आप अपसाइड पे जितने भी एरिया देख रहे हो ये नो ट्रेडिंग जोन है, आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे आपके स्टॉप लॉसेस जाएंगे। और सभी ट्रेड में अपना एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ एक्शन होता है जहां से हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना होता है, वो ये वाले होते हैं। डेली टाइम फ्रेम पर मार्किंग करो, वहां से आपको समझ में आएगा कि एंट्रीज किस तरह से हम लोगों को लेनी है। तो सिंपल वे में अगर ये है तो यहाँ पर देखिए ये दो रेड कैंडल और ये ग्रीन कैंडल, जैसे ही प्राइस आपका इस रेड वाली कैंडल के ऊपर की मूवमेंट दिखाएगा, हम लोग यहाँ से अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट करेंगे। और जो स्विंग होगा, जैसे कि सबसे फर्स्ट जो एग्जांपल दिया था वहाँ पर स्विंग नहीं था, वहाँ पर टू डेज बिफोर एक एरिया था स्टॉप लॉस का पॉइंट। यहाँ पर अगर एक सही पॉइंट आप निकालोगे स्टॉप लॉस का, आपको देखने से लग रहा होगा कि ये वाला जो स्विंग है यहाँ पर हम लोग अपना स्टॉप लॉस लगा देंगे, लेकिन प्रॉपर जो आ रहा है ना, ये जो रेड वाली कैंडल आप देख रहे हो इसके लो पर स्टॉप लॉस आ रहा है। ये भी स्टॉप लॉस आइडेंटिफिकेशन में ही होता है। यहाँ पर ये मेरा प्रॉपर स्टॉप लॉस का एरिया है और इसी की एवरेजिंग के अकॉर्डिंग फिर हम लोग वन इस टू टू या वन इस टू थ्री फोर जो भी आपको चाहिए हम लोग लेते हैं। One is to two simple way में वन इस टू टू का टारगेट हम लोग लगाते हैं। इतना ही बुक करना और बुक करके चुपचाप बाहर निकल जाना। कोई भी ट्रेड उठा लो। टेलीग्राम ग्रुप में भी बहुत सारे स्टॉक्स हैं जो कि हम पोस्ट कर देते हैं, एक दिन पहले ही पोस्ट कर देंगे, उनके एरिया भी हम बता देंगे। तो टेलीग्राम ग्रुप भी आप ज्वाइन कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें जो कि वहाँ पर अपडेट हो जाती हैं। हर बार हम ऐसा नहीं होता कि हम YouTube पर हम वीडियोज़ वगैरह अपलोड नहीं करें, क्योंकि नहीं मिलता, कभी कभी समय नहीं मिल पाता है। तो टेलीग्राम पर आप लोगों को वो कॉन्टिन्यूसली सारी चीज़ें मिलती रहेंगी। सो ये तो जील का हो गया, समझ में आया ना।
डेली टाइम फ्रेम पर मार्किंग करो, लोअर टाइम फ्रेम पर अपनी एंट्री की ये वाली फॉर्मेशन फाइंड करो। आप ये समझ लो कि ये एक तरह का प्रोफेशनल वे होता है ट्रेड में एंट्री लेने का, एग्जीक्यूट करने का। खाली रैंडमली ऐसे ही नहीं कि ट्रेंड लाइन बना दी और सपोर्ट और रेजिस्टेंस बना दी और बटरफ्लाई उड़ा दी और सब कुछ कर दिया और एंट्री मिल गई। स्टॉप लॉसेस के अलावा कुछ होगा नहीं। और ऊपर से आप लोग बड़े बड़े ट्रेडर्स हो, डेरिवेटिव्स वगैरह ट्रेड करना जानते हो तो वहाँ पर हालत क्या होती है तो सभी लोगों को पता है। ये एक तरह से होता है कि अपना घर जला करके हाथ सेकना। ऑप्शन trading को लेकर के तो न जाने कितना ही हमने बोल रखा है आप लोगों को। ऑप्शन trading गलत नहीं है और इसको कई बार ऐसा होता है कि जब हम बोल रहे हैं कि ऑप्शन मत करना तो उसको गलत इंटरप्रेट किया जाता है कि ऑप्शन trading शायद बेकार चीज़ है। ऑप्शन trading बेकार नहीं है, लेकिन गलत जगह पर अगर आप उसको देखोगे, गलत जगह इन द सेंस कि समय एक प्रॉपर टाइम मार्केट में देना पड़ेगा आपको। जब तक प्रॉफिटेबल नहीं हो जाते डेरिवेटिव्स को हाथ मत लगाना, प्रॉफिटेबल हो जाओ एक बार, वरना गवर्नमेंट का क्या है, वो टाइम इंक्रीज करे, वो छः से लेकर के नौ तक आपको फिर से ट्रेड एग्जीक्यूट करवाएगी और वो ऑप्शन ही ट्रेड करवाएगी, क्योंकि उसको पता है ज़्यादातर आदमी लॉस करेगा, ज़्यादातर लोग लॉस करेंगे और लॉस का सारा पैसा कहाँ जाएगा? ब्रोकर खुश, क्योंकि आप ट्रेड करोगे उसको ब्रोकरेज दोगे वो उससे खुश हो जाएगा, गवर्नमेंट को आप टैक्स दोगे वो उससे खुश हो जाएगी। तो वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा आपके हाथ से निकलवाना ही चाह रही है, जितना ज़्यादा, क्योंकि बेवकूफ़ हो आप, वो समझती है, वो पूरी तरह से आपको समझे बैठी कि आप बेवकूफ़ हो। सारे रूल्स रेगुलेशन से ये एक तरह से आपसे पैसा निकलवा लेगी, क्योंकि उसकी जो पॉलिसीज़ हैं वो इसी तरह की हैं। उसको पता है इजी मनी इन लोगों से खींचो, पता नहीं कहाँ कहाँ से चले आते हैं ऑप्शन ट्रेड करने, चलो भूत उतारते हैं इनका, छः से नौ फिर से मार्केट स्टार्ट करते हैं, इनको ऑप्शन कराओ ट्रेड। अगर इतना ही ये लोग ट्रेडर के बारे में सोचें तो क्यों ये लोग फिर स्टॉक्स के ऊपर जो मार्जिन है पंद्रह पंद्रह बीस बीस गुना मार्जिन में हम लोगों ने काम किया है, लेकिन प्रॉपर मैनेजमेंट के साथ में काम किया है, अब उसको पांच गुना कर दिया। अगर ट्रेडर के बारे में इतना ही सोचना है तो उसको फिर से पंद्रह गुना कर देंगे, उससे मतलब नहीं है। शाम को भी जब मार्केट खुलेगी तो फ्यूचर ऑप्शन ही आप करोगे, दिन में भी फ्यूचर ऑप्शन करो, कोई भी एक सिंगल आदमी आपको स्टॉक के बारे में बात करता हुआ दिखाई नहीं पड़ेगा। ये आपको समझना पड़ेगा, खुद से आपको ये कॉमन सेंस डेवलप करना पड़ेगा अपने अंदर। आप सौ रुपए की चीज आपसे बेची नहीं जा रही, सौ रुपए का बिजनेस आपसे संभाला नहीं जा रहा, आप हजार रुपए का बिजनेस करने जा रहे हो, क्या सोच करके क्या समझ करके जा रहे हो? ऐसा थोड़ी ना है कि दिनेश जाएंगे ट्रेड एग्जीक्यूट कर दें उनको प्रॉफिट ही मिल जाएगा। दिनेश के बाद कब समझ में आई? ऑप्शन trading में आप एक हज़ार रुपये को, एक हज़ार रुपये का स्टॉप लॉस मिनिमम आ जाएगा आपका, एक लॉट के साथ काम करो एक हज़ार रुपये का आएगा, प्रॉफिट होगा वो अलग बात है, प्रॉफिट तो होगा होगा। मान लीजिए प्रॉफिट नहीं हुआ तो निगेटिव अगर प्राइस आपके अपोजिट डायरेक्शन में गया तो हज़ार रुपये का लॉस तो बहुत आसानी से दिख जाता है ना। पचास साठ पॉइंट मूव हुआ, हज़ार रुपये हो गए आपके। हो सकता है इक्विटी में हम आपसे काम करा दें और हज़ार रुपये आपका एक महीने तक खत्म ना हो पाए। सीखोगे किसमें ज़्यादा? इक्विटी में, कम पैसे में ज़्यादा सीख लोगे, प्रॉफिटेबल हो जाओगे। और एक बार अगर प्रॉफिटेबल हो गए ना तो फिर आप डेरिवेटिव्स क्या, फिर आप किसी भी सेगमेंट में जाकर के काम करो। लेकिन बेवकूफ़ों को ये समझ में नहीं आएगा कि जहाँ वो लोग बार बार भाग रहे हैं वहाँ पर सिर्फ पैसे लुटाए ही जाते। जो भी एक एग्जाम्पल दिया ना, खुद के पैसों में आग लगाई, खुद का घर जला करके उसमें हम लोगों ने हाथ सेके हैं अपने, मज़ा आता है। गलत वे में मत लेना इसको कि ऑप्शन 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 बेकार चीज़ होती नहीं, लेकिन अगर करने जा रहे हो तो उससे पहले एक कंडीशन, चाहे तो ये खुद के लिए करो, एक कंडीशन सबसे पहले स्टॉक्स में प्रॉफिटेबल हो जाओ और ये रोना बंद करो कि स्टॉक्स के अंदर मूवमेंट नहीं होते। हम करते हैं, हमको मिलते हैं, आप करोगे आपको भी मिलेंगे, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, बना बनाया नहीं मिलेगा। निफ्टी बैंक निफ्टी में भी कोई रोज रोज बहुत बड़े मूवमेंट नहीं हो जाते हैं, एक ही चार्ट है बेचारा कितना चलेगा वो। स्टॉक्स में लिबर्टी हम लोगों को मिलती, करो मेहनत, कितनी करोगे आप। पहली डिमांड प्रॉफिटेबल हो जाओ, सबसे पहली डिमांड और यही सबसे लास्ट डिमांड है, प्रॉफिटेबल हो जाओ पहले, फिर काम करो, आपको मजा आ जाएगा काम करते हुए। बाकी इनका क्या, गवर्नमेंट का चले तो चौबीस चौबीस घंटे ऑप्शन ट्रेड आप सबको, आप लोगों को करा दे, वो कराएगी ऑप्शन trading. कहाँ की बात कहाँ चली जाती है ये। लास्ट एक एग्जाम्पल हम लोग और लेते हैं, वीडियो को यहीं पर क्लोज करेंगे। जैसे कि आरती में ये चीज़ हमने देखी थी, Aarti industries daily time frame पर आएंगे। सबसे पहले तो लेवल मार्क करेंगे अपना, कहाँ पर बन रहा है ये आपका ये वाला पॉइंट, ये ग्रीन वाली कैंडल, इसको भी रिमूव कर दें, ठीक है। ये वाला, ये जो कैंडल है अपनी थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त की कैंडल, यही इंपॉर्टेंट है। पॉइंट ऑफ एक्शन सेम है। लोअर टाइम फ्रेम पर आप लोगों को पता है करना क्या है, फाइव मिनट पर गए, सिर्फ अपनी फॉर्मेशंस फाइंड करो आप। यहाँ पर देखिए है ना, एक दो और ये थर्ड वाली कैंडल अपनी, इसने अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट किया। आप सिर्फ सेकंड वाली कैंडल के हाई को मार्क कर लो। प्राइस जैसे ही इस दिशा में आएगा यहाँ पर आप लोग ट्रेड एग्जीक्यूट कर दोगे। स्टॉप लॉस हमें जस्ट पर्टिकुलर अगर हम आरती इंडस्ट्रीज़ को देखें तो जो स्टॉप लॉस आ रहा है मेरा वो यहाँ पर आ रहा है, ये वाला एरिया नाइन फिफ्टीन के जस्ट लो पर, क्योंकि ये स्टॉप लॉस का, हम्म, हाँ ये स्टॉप लॉस का पॉइंट बन रहा है हमारा। अगर हम इस रेड वाली कैंडल के हाई पर अपनी एंट्री ले सकते हैं तो टारगेट्स हमारे होंगे सिंपल, हम वन इस टू टू का रखेंगे, मिलता है तो ठीक, नहीं तो फिर नेक्स्ट डेट का वेट, वो मिल जाएगा। वन इस टू टू आप लोगों को स्टॉक्स के अंदर बहुत आराम से मिलेगा। इस तरह से हम लोग काम करेंगे। आप कोई भी स्टॉक उठाओ, इससे रिलेटेड अगर कुछ क्वेश्चन होता है, कुछ डाउट्स हैं तो उसको क्लियर कर लो, क्वेश्चन पूछो, उसका आंसर मिलेगा आपको ना। लेकिन क्वेश्चन आंसर्स करो, प्रैक्टिस करो, सीखो, समझो। मेरी तरफ से जितना हो सकता है हम एफर्ट लगाने की कोशिश करते हैं। पॉजिटिव होता है ना कि जहाँ सभी लोग लॉस कर रहे हैं, एक छोटा छोटे छोटे से, क्योंकि अपने पास जो ऑडियंस है ना वो कम है। कम क्यों है? क्योंकि हम कभी भी आप लोगों को ऑप्शंस के ऊपर डिस्कशन करते हुए दिखाई ही नहीं पड़ेंगे कि हम आप लोगों को ऑप्शन करवा रहे हैं और ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं। नहीं, सिंपल जो सच है वो चीज़ें समझ में आएंगी, जो वाकई में काम करता है वो सारी चीज़ें हैं। फालतू का चकाचौंध नहीं, एक लाख का, दो लाख का, तीन लाख का प्रॉफिट हम दिखा रहे हैं, करोड़ों का पीएनएल दिखा रहे हैं, ये सब नहीं है अपने पास। जो सच है वो लाख लाख का जो प्रॉफिट दिखा रहे हैं उनकी असलियत क्या है वो आप लोगों को पता है, लेकिन पब्लिक वहीं पर भागती है क्योंकि उन्हें वो चीज़ पसंद है, लार्जर देन लाइफ चीज़ें उन्हें पसंद है। तो इस वजह से अपने पास ऑडियंस कम है। लेकिन जो भी छोटे छोटे कदम उठा करके हम कुछ कुछ इंप्रूव ही करने की कोशिश कर रहे हैं, पॉजिटिविटी छोटे से ग्रुप में इसी, लेकिन एक पॉजिटिविटी बनाए रखने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस चीज़ को समझो। वीडियो अच्छा लगता है, आपको लगता है किसी को शेयर करना चाहिए तो आप शेयर भी कर सकते हो। ओके, चलिए आज के वीडियो हम लोग यहीं पर क्लोज करते हैं। एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने मंडे ट्यूसडे। ट्यूसडे को हम शायद ना मिल पाए क्योंकि मंडे को हम सभी लोग प्रेम मंदिर जा रहे हैं, तो वहाँ पर एक या दो दिन का समय लगेगा। So thanks and we will meet again.